दिविजनल कमिस्टर जमू सरीरवेश खुबार जी, मेजर गोवर्दन सिंग जी, ब्रिगेडियर बिजे सागर जी, दिक्षा कलूरिया, जमू कस्मीर प्रसासन के सभी अधिकारी, यहाँ उपस्तित, डेबियू सजन और मित्रोग। सबसे पहले मैं भारत के महानतम मिलिटरी स्ट्रटिजिस्ट एमांग यूधा जनलो जो रावर सिंग जी की पूनी अस्मती पर उन्हें विलम नस्तर धान्जली अर्पित करता हूं और उन्हें सफसत नमन करता हूं। आज एक के दिन बारत दिसंबर को तिबबत में लड़ते हुए जनलो जो रावर सिंग जी वीरगती को ट्राप्त हुए थी। मुझे लगता है कि देश उन्हें अखंड भारत के उस महान योदा के रूप में देखता है कि वने कीडियों के लिए अपनी वीरता, मिलिटरी स्टेटिजी एवं ठिंकिन से प्रेरणा नई उर्जा परदान कर रहे हुए। मैं ट्रस्ट के सभी पदाधिकारियों के प्रदिभी कृतकेता ग्यापित करता हूँ जो भारत बरस के पात्म विश्वास तथा स्वाहिमान के परती जन्रोल जुरावर सिंग जी की एसमरती और उनके जीवन करतब्यों को जन्माना समें पहुँचाने का कार्यव कर रहा है मित्रो मैं जिस विश्विद्याले में पढ़ा हूँ का सी हिंदु विश्विद्याले परी बार वहीं मैंने इनका नाम सुना था और हिंदु विश्विद्याले से जो संबंध है वो मैं आपको बताता हूँ वहाँ एक बड़ा पुराना म्यूजियम है भारत का लाभगोन जनरल जुरावर सिंगी की पेंटिंग का एक स्क्रोल जिसमें 11 पेंटिंग प्लेट्स हैं वहाँ भारत का लाभगोन में रखा गया और वहाँ के संग्रहाले के लोगों का कहना है जनरल जुरावर सिंगी के सेन अभियानों पर प्रकास डालता अपनी पदम में इच्छा सक्ती वीरता करमटता एवं उसल सेन संग्ठन कि सक्ती के बल पर बड़ी बड़ी टाकतवर सेना हो एवं अत्यांतिवी परीद परिशितियों पर उन्हें जिस प्रकार से विजय प्राप्ट की उसकी कुछ जल्कियां उस पेंटिंग में दिखती है जनरल जुरावर सिंग्जी का जीवन मुझे लगता है कि ससक्त भारत के सपनों का एक प्रतीक महराजा गुलाव सिंग्जी के नितरतों में डोगरा सामराजी कि विस्ताद और अखंड भारत के सिंगनाद को रुणचेतर में मूत रूप देने में जनरल जुरावर सिंग्जी का नाम सरोच प्राथमिक्ता में लिया जाए इस दोरान लग्लाक बाल्किस्तान के अनेक सेन अभियां उनकी उत्तम सूजबूज और दिर्ड इच्छा सक्ती के प्रमान के रूप में दिखाई पड़ते हैं मैं उन्हें सौरिय, अनुसासन और कर्तब परायंता का प्रतिव मानता हूं जिनने दुनिया के सामने ये प्रमानित किया कि वीरों के लिए कुछ भी असंभव नहीं होता है। और माभारती की सर्था में अनं सम्हावनाएं भी नीत हैं। आजाजादी का अम्रतकालखंड पूरा देश मना रहा है। इस अम्रतकालखंड में आजादी की लड़ाई, हमारी आजादी के मुल्यों, तथा रास निर्माण में युगदान देने वादी महान में भूतियों का पूरा रास्टार्य समर्ण कर रहा है। मैं समझता हूँ, इस अम्रतकाल में जनरल जोरावर सिंगी जैसे महान व्यक्तित्रों के कारियों और जीवन मुल्यों के बारे में नागरिकों और विशेश रूप से युवाक्री को अधीक से अधीक जानने की आवस्यक्ता है, सभी नागरिकों को उस्यक्ति का संदेश याद रखना और समझना होगा, जिसका आधुनिक भारत के निर्माण में भी बहुत अफों युगदान होगा। इसलिए मैं मानता हूँ कि आनि वारत वर्स की एकता अखंडता की रक्षा करना सभी नागरिकों का वेजाइस हो है, उनका धर्म गी है, और इसी कतद का पालू करके जनर्म जिरावर सिंग्जी को सच्ची सर्भांजरी दी जासे, कोई भी समाज या राष्ट जो असने बहा मैं क्या कुछ होता रहा है मुझे बतानी कि आजावज़ रही है, लेकिन ये एक ऐसा दिवस है, जिस दिन हम सब संकल्प ले सकते हैं, जैसा जम्मू कस्मीर जनर्म जोरावर सिंग बराना चाहते हैं, जिस जम्मू कस्मीर के लिए उन्होंने कुरवानी दी, उस जम्मू कस जम्मीर में हम जिर्दोस नागरिकों के खून, सड़क पर नगिरें, इस सिंतधमात में हमारे सेना के जवान, हमारे बहुत के लोग लगे हैं, मुझे लगता है कि जो सामान नागरिका करता है, हमें भी उसी तरह उनके साथ खड़े होकर के इस अभियान में सामीर होना चाह पर उसे प्यों से में